हम और सब मिलकर के आप निश्चित रूप से छिंदवाड़ा को भी लोकसभा जिताएंगे।
लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी पूरी तरह से एक्टिव दिखाई दे रही है। उन सीटों पर बीजेपी का फोकस है जहां पिछली बार कमल नहीं खिल सका। फोकस कमलनाथ की गढ़ छिंदवाड़ा में भी है। सीएम डॉक्टर मोहन यादव छिंदवाड़ा पहुंचे। पहले सीएम ने यहां पर रोड शो निकाला और फिर कांग्रेस के कई नेताओं को बीजेपी ज्वाइन करवाई। छिंदवाड़ा में बीजेपी की सेंधमारी से कांग्रेस में भगदड़ है। कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में कांग्रेस के कई और नेता बीजेपी में शामिल हो सकते हैं, जिसका इशारा सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने भी कर दिया। इशारों ही इशारों में कहा कि कई लोग हैं जो बीजेपी में आना चाहते हैं और आज नहीं तो कल आएंगे।
के प्रवाह में हमारे भी अपने बीच में से कई लोगों के मन डावाडोल हो रहे हैं और आज नहीं तो कल हमारे परिवार में सम्मिलित होंगे। दुनिया में कोई रोक नहीं सकता है, क्योंकि सत्य तो एक ही है। कोई आज आएगा, कोई कल आएगा। आने वाले का स्वागत, और स्वागत इसलिए नहीं कि राजनीतिक दल बढ़ाना है, स्वागत इसलिए कि हमको भारत की सेवा करना है, स्वागत इसलिए कि मध्य प्रदेश को आगे बढ़ाना है, सबके साथ प्रदेश को खड़ा रखना है।
छिंदवाड़ा जीतने को लेकर बीजेपी का कहना है कि इस बार कमलनाथ के गढ़ में भी कमल खिलेगा और उन्हें अपने ही घर में हार का सामना करना पड़ेगा। उधर कांग्रेस का दावा है कि छिंदवाड़ा हमेशा से ही कमलनाथ का गढ़ रहा है और आगे भी ये गढ़ कांग्रेस का ही रहेगा। बीजेपी कितनी भी कोशिश कर ले, इसके किले को भेदने में कामयाब नहीं रहेगी।
निश्चित तौर पर छिंदवाड़ा हम हर हाल में जीतेंगे, इस बार इतिहास रचेंगे। मध्य प्रदेश में से हम उनतीस में से उनतीस सीटें जीतेंगे। भगवा लहराएगा, कमल लहराएगा। अब कुछ लोगों ने तो श्री राम का, भगवान श्री राम का झंडा लगा के घर से उतार लिया। कुछ लोग और जो वहाँ के अपने आप को सर्वे सर्वा कहते हैं, वही चलो चलो करने की तैयारी में थे।
मैं समझता हूँ जहाँ तक छिंदवाड़ा की बात है, माननीय कमलनाथ जी इतने मजबूत हैं, वहाँ एक गढ़ है एक तरह से। वहाँ शिवराज जी आ जाएं या उनसे बड़े नेता चाहे अमित शाह जी या मोदी जी आ जाएं, मैं समझता हूँ छिंदवाड़ा की जनता, छिंदवाड़ा के मॉडल को बनाने के लिए जिस व्यक्ति ने शिल्पी की तरह काम किया माननीय कमलनाथ जी ने, कमलनाथ जी के नाम पर वहाँ वोट गिरता है।
तो बीजेपी और कांग्रेस के अपने अपने दावे हैं, लेकिन छिंदवाड़ा का इतिहास कमलनाथ के दबदबे को बताता है। इस बार फिर चुनाव है, ऐसे में सवाल छिंदवाड़ा का है, क्या इस बार कमलनाथ के गढ़ में बीजेपी कमल खिला पाएगी? ये सवाल है। और फिलहाल महाडिबेट के सवाल क्या रहेंगे उन पर डालते हैं नजर। बड़ी स्क्रीन पर आपको दिखाते हैं। पहला सवाल है, छिंदवाड़ा में सेंधमारी से क्या बीजेपी का प्लान डिकोड हो गया है? छिंदवाड़ा में ही सेंधमारी करना, क्या यही है बीजेपी का प्लान? सवाल नंबर दो, दूसरा सवाल क्या है, नाथ के गढ़ को भेदने का क्या बीजेपी का प्लान तैयार है? तीसरा सवाल क्या है, चौबीस की रणनीति बीजेपी के लिए दूर नहीं छिंदवाड़ा, क्या बीजेपी के लिए छिंदवाड़ा दूर नहीं है? यही वो तीन सवाल हैं जिनके इर्द गिर्द रहेगी मध्य प्रदेश की आज महा डिबेट। कौन कौन गेस्ट मेरे साथ जुड़ चुके हैं उनका परिचय आपसे करवा देती हूं। हमारे साथ जुड़ चुके हैं कांग्रेस के प्रवक्ता हैं अब्बास हफीज, गुलरेज शेख हैं बीजेपी का पक्ष रखने के लिए, उनके प्रवक्ता हैं, बीजेपी प्रवक्ता हैं गुलरेज शेख, और हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार के अतुल तारे जी <clears throat> और छिंदवाड़ा से हमारे संवाददाता राजेश करमेले जी जुड़ रहे हैं। आपको चारों ही मेरे पैनलिस्ट टीवी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। और अब्बास हफीज, पहला सवाल मेरा आपसे है सर, बीजेपी ने तो पूरी तैयारी की हुई है, आपकी जो झोली में इकलौती सीट है ना छिंदवाड़ा, कमलनाथ का गढ़, उस गढ़ को सेंधने की।
देखिए, सबसे पहली बात यह है कि भाजपा ने 2019 में अपने झूठे वादों के आधार के ऊपर जिस तरह से चुनाव जीतने का काम किया था वो होराइजन था, वो सबसे पीक पॉइंट था। उसके बाद उनके पास अब कोई जीतने के लिए ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि बाकी सारे लोग जो हैं वो उन्हें नकार चुके हैं और अब सिर्फ खोने वाली स्थिति में है, क्योंकि 10 साल के वादे हैं अधूरे हैं, लोगों के पास रोज़गार नहीं है, किसानों के पास उनकी फसल का दाम नहीं है। इसी तरह से जो मोदी जी का चेहरा था, आज सवालिया निशान उस पर है कि ये वादे कब पूरे होंगे। छिंदवाड़ा क्या, भाजपा कई अपने गढ़ों के अंदर चिंता में है। उनके आंतरिक सर्वे ये बताते हैं कि बीजेपी को नुकसान होने बड़ा जा रहा है। Madhya Pradesh, राजस्थान, छत्तीसगढ़ ने पिछली बार विधानसभा चुनाव के विपरीत जो परिणाम थे उनके विपरीत पर वोट किया था लोकसभा में। इस बार भी हमें पूरी उम्मीद है कि विपरीत वोट करेगी जनता, और जनता सबसे बड़ी निर्णायक भूमिका में होती है। और बीजेपी का क्या कहें साहब, बीजेपी ने तो चंडीगढ़ में महापौर भी जिता लिया था अपना, धांधली से सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई, सुप्रीम कोर्ट ने भाजपा के महापौर को रिजेक्ट किया, उन्होंने पहले एक दिन पहले इस्तीफा दे दिया।
नहीं, लेकिन कितना विपरीत कर देगी जनता, क्या उम्मीद कर रहे हैं आप?
और इंडिया अलायंस के ये तो ये तो देखिए, भाजपा ये बात कहती है हर मंच पर जाके कि इसको हम अपने पार्टी में लेंगे, उसको अपनी पार्टी में लेंगे, पार्टी का कुनबा बढ़ाएंगे, लेकिन ये कभी नहीं बताती कि इतने रोजगार दिए हैं। जनता के सवाल ये हैं, ये नहीं बताती कि महंगाई से आपको छुटकारा कैसे दिलाया जाएगा, ये नहीं बताती है कि जो वादे किए थे उनको कितना पूरा किया है। जनता बड़ी जागरूक है और जनता उन सवालों को पूछ रही है कि एक बार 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 भ्रमित नहीं हो सकती है जनता, और जनता के सवालों का जवाब जहां देने आएंगे तो फंस जाएंगे।
गुलरेज शेख, आप लोग कितनी भी तैयारी कर ले, भले ही सीएम यादव आज छिंदवाड़ा में कमलनाथ के गढ़ में मौजूद रहकर ये कह देते हैं इशारों ही इशारों में कि अभी बहुत से हैं जो बीजेपी आना चाहते हैं और आने वाले दिनों में आएंगे, लेकिन उसके बावजूद भी अब्बास हफीज को आपने सुना।
नहीं, अब्बास भाई हमारे अच्छे मित्र हैं, लेकिन वो कांग्रेस के प्रवक्ता भी हैं उसके साथ में, तो बेचारे क्या कहेंगे, ये उनकी मजबूरी है जो वो कह रहे हैं। एक अच्छे प्रवक्ता के नाते अपने प्रवक्ता धर्म का वो निर्वाह कर रहे हैं। लेकिन एक बात तो बनती है, आप बताइए कि क्या कांग्रेस का कोई भी नेता आज के समय ये कह सकता है कि उसकी इच्छा नहीं है बीजेपी में आने की? जिस कमलनाथ जी को जय जय कमलनाथ ये लोग कहते हैं, और जो लोग जय जय कमलनाथ कहते हैं वो खुद भी नहीं कह सकते कि उनकी वो इच्छुक नहीं है बीजेपी में आने के, क्योंकि बीजेपी हिंदुस्तान का आज है, कल है, भविष्य है और हिंदुस्तान, विकसित हिंदुस्तान जो बनेगा वो बीजेपी के हाथों ही बनेगा। तो जो लोग भी चाहते हैं कि हिंदुस्तान में विकास के काम हो, हिंदुस्तान विश्व गुरु बन रहा है और भी आगे जाए, तो वो सब चाहते हैं अपनी सेवाएं भारतीय जनता पार्टी के प्लेटफॉर्म पे दे। अब ये हमको डिसाइड करना है गुण दोष के आधार पर किसको लेंगे किसको नहीं लेंगे। लेकिन मोहन जी ने सही बात कही कि सच्चाई तो एक ही होती है और सच्चाई अपने आप को बार बार प्रकट कर रही है। तो जनता हमको आशीर्वाद दे रही है। ये उनतीस की उनतीस सीटें भी आएंगी, 370 से ज्यादा सीटें भी आएंगी, एनडीए 400 से ज्यादा सीटें जीतेगा। ये सब होना है और ये दीवार पर लिखी इबारत की तरह साफ साफ नजर आता है। इसलिए कांग्रेस भी चाहती है, कांग्रेसी भी चाहते हैं, दूसरे भी चाहते हैं।
पहले ही श्योर है आप, वो कह रहे हैं कि परिणाम विपरीत होंगे, जनता सब कुछ देख रही है और आप तो श्योर है कि उनतीस की उनतीस आएंगे। खैर, डॉक्टर आर के शुक्ला भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं, आ, उनका मैं रुख करूंगी, लेकिन उससे पहले अतुल ताले जी से समझ लेती हूँ। सर, गढ़ बचाने की तैयारी कांग्रेस की, इकलौती सीट है कांग्रेस के पास, कमलनाथ का गढ़ है वो। लेकिन जब याद होगा आपको भी विधानसभा चुनाव का रिजल्ट आया और शिवराज सिंह चौहान अगले ही दिन मीडिया के सामने आकर एक बाइट दे रहे थे कि मैं जा रहा हूं छिंदवाड़ा, क्योंकि उनतीस की उनतीस फूलों की माला नरेंद्र मोदी को पहनाना चाहता हूं। ये तैयारी थी वहां पर, वहां साफ कर दिया था बीजेपी ने अपना लक्ष्य। लेकिन इस समय जो कांग्रेस की तैयारी है वो क्या आपको दिख रही है उस तैयारी का जवाब देने के लिए? और क्या यहां पर तैयारी कमलनाथ का गढ़ बचाने की कमलनाथ एंड फैमिली की रहेगी या कांग्रेस की जो एक सीट है उसको बचाने की जंग रहेगी?
देखिए, ये बहुत स्पष्ट रूप से पिछले बहत्तर घंटे में जो नई दिल्ली में कमलनाथ जी का भारतीय जनता पार्टी में आना या नहीं आना, ये जो धारावाहिक चला, निश्चित रूप से कमलनाथ जी कांग्रेस के बहुत अत्यंत वरिष्ठ नेता हैं, लेकिन आज की तारीख में वे अपनी ही पार्टी में अपनी विश्वसनीयता पूरी तरह से खो चुके हैं। और मेरी कई कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं से उस संदर्भ में जब ये एपिसोड चल रहा था तब बात हुई थी और उनका नाम अभी जाहिर करने की कोई आवश्यकता भी नहीं और करना भी नहीं चाहिए, लेकिन वास्तव में वो स्वयं भी कमलनाथ जी के इस निर्णय को लेकर अत्यंत दुखी और व्यथित थे, जो वास्तव में कांग्रेस के निष्ठावान कार्यकर्ता कहे जा सकते हैं। तो इसलिए ये जो आर निश्चित रूप से अभी वर्तमान में कमलनाथ जी कांग्रेस के नेता हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने एक मनोवैज्ञानिक बढ़त कमलनाथ के गढ़ में, छिंदवाड़ा में आज की तारीख में प्राप्त कर ली है।
हम्म।
और मेरा तो अपना अभी भी ये मानना है कि यह धारावाहिक इनको आना है कि नहीं आना, जैसा कि आज डॉक्टर मोहन यादव जी ने छिंदवाड़ा में कहा, भविष्य में क्या होता है, कमलनाथ जी आते हैं, नकुलनाथ जी आते हैं, अभी ये सब राजनीतिक अटकलबाजी हैं, संभावना है, राजनीति संभावनाओं का खेल है।
हम्म।
लेकिन निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी ने कमलनाथ की विश्वसनीयता, विधानसभा चुनाव के दौरान कपड़े फाड़ने का काफ़ी बड़ा एक एपिसोड चला था दिग्विजय सिंह जी और कमलनाथ जी के बीच, लेकिन लेकिन अभी ये जो सब कुछ हुआ पिछले बहत्तर घंटे में दिल्ली में, कमलनाथ जी ने स्वयं ही अपने राजनीतिक रूप से विश्वसनीयता के कपड़े उनके फट चुके हैं और कांग्रेस स्वयं इतनी बैकफुट पर है कि वो अपना जवाब देने की स्थिति में नहीं है।
बिल्कुल, हाँ।
और जहाँ तक कि अब्बास भाई ने कहा, और मैं उनकी बात की व्यवस्था समझता हूँ कि अभी अभी 2023 के चुनाव हुए हैं और कांग्रेस की परेशानी यही है कि वो ज़मीनी सच्चाई से वाकिफ होना नहीं चाह रही। और यही कारण है कि ये देश का दुर्भाग्य है कि एक राजनीतिक दल, एक इतना जिसकी एक सौ साल से ऊपर एक राजनीतिक विरासत है, वो आज भी ज़मीन अपनी राजनीतिक लोगों की पल्स समझने में नाकामयाब हो रही है और इसलिए लगातार एक के बाद एक के बाद एक उनकी शिकस्त अभी तीन विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने प्राप्त की है। और ये मिशन उनतीस निश्चित रूप से आज की तारीख में मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को प्राप्त करने में कोई कठिनाई नहीं होनी चाहिए।
जी, आ, क्या राजेश करमले जी जुड़े हुए हैं हमारे संवाददाता हमारे साथ? राजेश करमले, सुन पा रहे हैं क्या आप मुझे?
जी बिल्कुल बिल्कुल बोलिए।
जी राजेश, क्योंकि आप छिंदवाड़ा को बेहतर समझते हैं, लगातार वहां की हर सियासी उठापटक को कवर करते आए हैं, आपके जरिए हमारे दर्शकों तक वो तमाम स्टोरीज पहुंचती रही है। जरा बताएं, आज का छिंदवाड़ा माहौल जो था, जब आज सीएम की जन आभार यात्रा वहां पर निकाली जा रही थी, उसके बाद कांग्रेसी ने ज्वाइन करी बीजेपी, क्या तस्वीर थी वहां पर?
देखिए, ये पिछले जब से सीएम का दौरा यहाँ पे तय हुआ है, कांग्रेस को पता चला है, लगातार नजरें सीएम के दौरे पर रही है। आज का दौरा काफी चर्चाओं में रहा, जब पांढुर्णा से बड़ी संख्या में कांग्रेसियों ने भाजपा को ज्वाइन किया। ये अनुमान कांग्रेस को था कि कुछ लोग कहीं ना कहीं सीएम के इस दौरे में ज्वाइन करेंगे। लंबे समय से सिलसिला चल रहा है जब से सरकार नहीं बन पाई है। यहाँ पर चूंकि पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ और सांसद नकुलनाथ के भाजपा ज्वाइन होने की अटकलें तेज रही हैं, उसके बाद जो घटनाक्रम घटा है उसके बाद से कुछ कांग्रेसी निकलकर सामने आने लगे हैं और वो बीजेपी ज्वाइन करने की बात करने लगे हैं। ये नज़ारा आज दिखा भी यहाँ। जहां तक कांग्रेस की बात है तो कांग्रेस ने बड़े साफ लहजों में कह दिया है यहाँ पर कि जिसको जाना है वो जा सकता है। पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ और सांसद नकुलनाथ चुनाव मैदान में होंगे और इस बार पहले की तरह वो चुनाव जीतेंगे। उन्होंने ये भी स्पष्ट किया कि 2004 में
नहीं राजेश, एक और एक और चीज समझना चाहूंगी मैं आपसे यहाँ पर, जरा ये बताएं जमीन पर माहौल क्या है कार्यकर्ताओं के बीच में या जो तमाम समर्थक है उनके बीच में, कमलनाथ के बीजेपी जाने की अटकलों को लेकर उनके बीच में माहौल कैसा है?
जी बिल्कुल, देखिए ये जो अटकलें आई थी इसमें बीजेपी और कांग्रेस दोनों में हलचल तेज थी।
हम्म।
कांग्रेस के जो नेता थे, जो कांग्रेसी शुरू से हैं, उनका कहना है कि नहीं जाना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। जबकि बीजेपी का एक खेमा जरूर ये कह रहा था कि वो यहाँ आ जाएंगे तो विकास होगा, चूंकि सत्ता में कांग्रेस है, केंद्र में भी और राज्य में भी, इसको लेकर के जरूर एक चर्चाओं का माहौल था और यही वजह थी कि इन अटकलों को जोर मिला और इन अटकलों को लेकर दिल्ली से भोपाल तक जारी रही है अटकलें।
बीजेपी, ठीक है।
अभी जो माहौल है उसमें ये कहा जा रहा है कि पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ और सांसद नकुलनाथ अगर यहाँ लड़ते हैं तो निश्चित तौर पर कार्यकर्ता वापस से काम करने जमीन पर उतरेगा।
हम्म। डॉक्टर आर के शुक्ला भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं। डॉक्टर आर के शुक्ला, इस वक्त जो Madhya Pradesh की सियासी उठापटक देखने को मिल रही है, जहां पर एक बहुत बड़ी बात अतुल तारे जी ने कह दी है कि कहीं ना कहीं कमलनाथ की विश्वसनीयता पर एक सुराख तो हो गया है इस एपिसोड के बाद।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का मिशन छिंदवाड़ा आज के नहीं, विधानसभा चुनाव के पूर्व से ही चालू था। निश्चित रूप से आज उसमें चूंकि छिंदवाड़ा लोकसभा क्षेत्र में कमलनाथ जी का अपना व्यक्तिगत प्रभाव है और ये उन्होंने पिछले विधानसभा चुनाव में सिद्ध भी किया था। सात विधानसभा में से सातों सीटें कांग्रेस को मिली थी, तो जीत का अंतर भी सत्रह सौ से लेके पच्चीस हजार तक के बीच में था। लेकिन जो पिछले दो तीन दिन के अंदर राजनीतिक घटनाक्रम हुआ, उस घटनाक्रम से कमलनाथ जी की व्यक्तिगत छवि को निश्चित रूप से नुकसान पहुंचा है। अब रहा सवाल बीजेपी का, बीजेपी इस बार छिंदवाड़ा लोकसभा चुनाव जीतना चाहती है। उसके लिए उसने आज ही आपने देखा कांग्रेस के 16 सरपंच, 5 पार्षद, एक नगरपालिका अध्यक्ष और संगठन के कई अन्य कार्यकर्ता एवं पदाधिकारी कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आ गए हैं। ये तो प्रत्यक्ष दिखाई दे रहा है कि बीजेपी अपने मिशन की ओर आगे बढ़ रही है, लेकिन इसके जो पीछे की ये कहीं न कहीं जनमानस में भी चर्चाएं चल रही हैं कि कहीं जे कहीं जे भविष्य में आने वाले चुनाव में, लोकसभा चुनाव में नकुल नाथ जी कहीं बीजेपी से तो नहीं चुनाव लड़ने वाले हैं या बीजेपी नहीं लड़ने वाले हैं।
हाँ, नकुलनाथ जी जी बिल्कुल। <clears throat> अब्बास हफीज बेहतर बता पाएंगे।
इस, इस,
अब्बास, ये बताएं आप कि एक तरफ वहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं कि मोदी की गारंटी मतलब गारंटी को पूरा करने की गारंटी, बीजेपी के पास वो चेहरा है, और दूसरी तरफ जो Madhya Pradesh में एक बड़ा चेहरा है कांग्रेस के पास, उसको लेकर ही सियासी अटकलों का बाजार गर्म हो जाता है। खैर, कमलनाथ कहीं नहीं जा रहे हैं, ये तो कार्यकर्ता जनता समर्थक आप लोग मान भी लें, लेकिन नकुलनाथ को लेकर क्या, जिनका अब तक उन्होंने अपने एक्स बायो में से जो कांग्रेस को हटाया तो हटाकर ही रख दिया, वापस लेकर भी नहीं आए, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है बस वो।
देखिए, मेरे पास अपर्णा जी पहले का भी स्क्रीनशॉट है जिसमें कोई कांग्रेस या कुछ नहीं था, मेंबर पार्लियामेंट छिंदवाड़ा ही लिखा था, क्योंकि संगठन में उनके पास कोई पद नहीं है और कोई भी व्यक्ति अपनी पार्टी का नाम ज़रूरी नहीं है कि लिखे, पहले भी नहीं था, ये एक अफवाह थी जो फैल गई।
कांग्रेस का सिपाही कह सकते हैं।
अब दूसरी बात है, छिंदवाड़ा वो ज़िला है, देखिए छिंदवाड़ा, आपको मेरी आवाज़ आ रही है?
जी जी आ रही है।
छिंदवाड़ा वो ज़िला है जहां पे भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पूरी कोशिश करने के बावजूद भी, उसके बावजूद भी भाजपा को कुछ नहीं मिल पाया। एकमात्र जिला ऐसा है Madhya Pradesh में जो भाजपा मुक्त जिला है, वो है छिंदवाड़ा। छिंदवाड़ा के महापौर कांग्रेस के, सातों सीटें छिंदवाड़ा की हमने जीती, इसी बार नहीं पिछली बार भी हमने जीती। बीजेपी ने बड़े-बड़े नेताओं को उतार दिया, उसके बावजूद भी बीजेपी वहां कुछ नहीं कर पाई। मोदी जी की छवि की आप बात कर रही हैं, मोदी जी की छवि अब थक चुकी है और इस चुनाव में साफ तौर पर जनता जब नकारेगी तो मोदी जी के ऊपर जितना भाजपा ने प्रचार प्रसार में लगाया है वो सब दिख जाएगा कि अब वो कुछ नहीं बचा है। जनता अपनी महंगाई से पीड़ित है, परेशान है। छिंदवाड़ा नहीं, कई ऐसी सीट्स आएंगी जो बीजेपी के लिए चौंकाने वाली होंगी, जो बीजेपी हारेगी और बुरी तरह से हारेगी। मोदी जी को ले आए, अमित शाह जी को ले आए, नड्डा जी को ले आए। चुनौती देता हूं Madhya Pradesh के अंदर छिंदवाड़ा में आप कांग्रेस के प्रत्याशी को हरा के दिखाइए।
नहीं अब्बास, ठीक है, आपका सवाल और आपका चैलेंज लेकर जाऊंगी मैं गुलरेज शेख के पास, लेकिन ये बता दीजिए छिंदवाड़ा जो बचा हुआ है वो कांग्रेस की वजह से बचा हुआ है या कमलनाथ की वजह से बचा हुआ है?
कमलनाथ जी कांग्रेस के सबसे वरिष्ठ नेताओं में से एक हैं। भाजपा ने दुष्प्रचार से छवि को खराब करने के लाख प्रयास किए, कुछ नहीं हुआ। कमलनाथ जी कांग्रेस के थे, कांग्रेस के हैं, कांग्रेस के रहेंगे और कांग्रेस और कमलनाथ जी छिंदवाड़ा की पहचान है और छिंदवाड़ा में कोई कुछ फर्क बीजेपी नहीं डाल पाएगी। मैं फिर चुनौती देता हूं पूरी भारतीय जनता पार्टी को, 10 साल से विधानसभा में जीरो का जीरो है, महापौर जीरो है, नगर पालिका नगर निगम जीरो है। भाजपा जो चाहे कर ले, कुछ नहीं कर पाएगी।
गुलरेज शेख, आपकी यानी कि बीजेपी की गारंटी का जवाब यहां पर कांग्रेस की ओर से चुनौती, कुछ नहीं कर पाएंगे आप।
देखिए अपर्णा, मैं डाटा पे बात करने वाला व्यक्ति हूँ और जहां तक छिंदवाड़ा विशेष की बात है, पिछली बार हमारा एक सामान्य कार्यकर्ता नकुल नाथ, जो कि कमलनाथ जी के पुत्र हैं, जिनके पिताजी नौ बार लगातार जो थे वो छिंदवाड़ा से सांसद रहे हैं और जब चुनाव हुआ था तब Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री थे, तब भी नकुलनाथ कितने वोटों से जीते? केवल सैंतीस हजार वोटों से जीते थे, थर्टी सेवन थाउजेंड वोटों से सांसदी का चुनाव, और सांसदी के चुनाव के लिए बहुत छोटा फिगर है।
जीत जीत होती है, हार हार होती है।
और अभी भी जो केवल और केवल इनके उसी जिले में छिंदवाड़ा में अच्छे नतीजे आए थे विधानसभा के, तो इसलिए आए थे क्योंकि कमलनाथ को प्रोजेक्ट किया गया था बतौर भावी मुख्यमंत्री, कांग्रेस पार्टी अगर चुनाव जीतती है तो, तो इसलिए आए थे, ना कि कांग्रेस के लिए आए थे। तो ये बात बड़ी स्पष्ट है। और इस बार तो आप मान के चले कि ये थर्टी सेवन थाउजेंड वोट्स का जो एक डिफरेंस था पिछली बार, वो तो बहुत आसानी से पड़ जाएगा। आप क्या समझते हैं बीजेपी को? बीजेपी इतनी बड़ी पार्टी है, इतना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है और हम लग चुके हैं, जिस दिन विधानसभा का चुनाव खत्म हुआ उस दिन से हम लग चुके हैं छिंदवाड़ा पर। तो ये तो बहुत आसान मिशन है। छिंदवाड़ा तो हमारे पास है, ये मान के चले आप। और आज आपने इसकी एक और पिक्चर देख ली, आपने भाई आपने आज ट्रेलर देख लिया कि किस प्रकार से कांग्रेस के बड़े बड़े नेता छिंदवाड़ा के जो थे वो बीजेपी के पास आ रहे हैं, आपको नजर आ रही है ये चीज सामने।
आप तो गुलरेज भाई बहुत लंबे समय से लगे हुए हैं, फर्क नहीं पड़ता लेकिन आपके लगने से। विषय ये है। <laughs> छिंदवाड़ा के कौन से बड़े नेता आपके पास आ गए हैं? सातों विधायक वहां हैं, अजय चौरे जी वापस लौट चुके हैं, बीजेपी का दामन छोड़ चुके हैं, कौन बचता है आपके पास?
चाहे आपके महामंत्री हो, नहीं नहीं, और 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 आप ये भी देखिए कि छिंदवाड़ा के जो सात विधायकों की बात कर रहे हैं उनमें से एक भी कल कांग्रेस की जो विधायक की बैठक थी उसमें नहीं आया।
नाम गिनाइए।
क्योंकि कमलनाथ जी ने वर्चुअली ज्वाइन किया तो उन्होंने भी वर्चुअली ज्वाइन किया।
शायद फोन कट गया शायद।
आप चीजों को समझ रहे हैं क्या? जरा डॉट्स को आप जोड़कर देखिए, आपको समझ में आएगा। छिंदवाड़ा के सात विधायक है कांग्रेस के, उनमें से एक भी कल कांग्रेस की बैठक में सशरीर नहीं गया, जबकि छिंदवाड़ा और जुट नहीं है।
मैं तो नाम पूछ रहा हूं। अरे भाई सब वीडियो कॉन्फ्रेंस में जुड़े थे, मेरे सामने की बात थी, मैं भी उस बैठक में था।
क्योंकि, क्योंकि, अरे भाई इसलिए जुड़े थे कि कमलनाथ वीडियो कॉन्फ्रेंस से जुड़े थे।
मैं तो आपसे कह रहा हूं गुलरेज जी, आप बता दीजिए ना कौन से बड़े नेता छिंदवाड़ा में आपकी पार्टी में आ गए हैं?
आप समझिए इस चीज को। क्यों आप क्या महामंत्रियों को बड़े नेता, आप क्या महा, आपके यहाँ क्या महामंत्री, आपके
इतना सा सवाल है मेरा, आपके पास कोई नाम नहीं है। अजय चौरे जी पूर्व विधायक जो बीजेपी में गए थे वही बीजेपी छोड़ चुके हैं परेशान होके।
नहीं अब्बास, एक एक सवाल मेरा
तो क्या
आपकी वॉशिंग मशीन
आपसे, उसके बाद मैं आगे बढ़ रही हूँ।
महामंत्री को बड़ा नेता
ठीक
जरूर हो सकती है।
नहीं मानते?
है गुलरेज शेख जी, एक सवाल मेरा अब्बास सफी से यहाँ पर यह है कि ये बता दीजिए आप जरा, बीजेपी का लक्ष्य ये है कि अट्ठावन प्रतिशत वोट बैंक को बढ़ाकर वो सत्तर परसेंट कर दे, और कांग्रेस का लक्ष्य क्या है?
यही तो समस्या है कांग्रेस के अंदर। महामंत्री को आप बड़ा नेता नहीं मानते क्या?
छिंदवाड़ा पर ही फोकस रहना है या आगे भी बढ़ना है?
कांग्रेस पार्टी ये लोकसभा का चुनाव है, पैन इंडिया अपनी रणनीति के साथ जाएगी चुनावी मैदान में, हम उस पर काम भी कर रहे हैं। जाहिर सी बात है कि वोट शेयर बढ़ाने का लक्ष्य रहता है। भाजपा की हवा हवाई बात, हिंदी हार्टलैंड से वोट शेयर नहीं बढ़ सकता है। दक्षिण भारत पूरा साफ हो चुका है, बीजेपी को नकार चुका है। ऐसे ही बहुत सारी परेशानियां हैं कि बिहार में सरकार गिरानी पड़ती है, महाराष्ट्र में सरकार गिरानी पड़ रही है, लेकिन वोट किसके पास है वो सब जानते हैं। ना कि नीतीश कुमार जी के पास है जो सबसे कम सीटों वाले हैं, ना ही एनसीपी और शिवसेना के बागी गुटों के पास है। Madhya Pradesh में भी हमने हमारा वोट शेयर बचाने में सफलता हासिल करी है, हमारा वोट शेयर नहीं हिला है। जो फ्लोटिंग वोट था वो बीजेपी को मिला और उसके आधार पर बीजेपी अपना वोट शेयर थोड़ा बहुत बढ़ाने में सफल हुई। पैन इंडिया जब आप जाएंगे तो भारतीय जनता पार्टी बहुत बड़ा वोट शेयर अपना नहीं हिला सकती है, ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, भाजपा भी जानती है।
हम्म
आने वाले समय में स्पष्ट हो जाएगा, लेकिन छिंदवाड़ा भाजपा मुक्त था, भाजपा मुक्त रहेगा और भी कई लोकसभा सीट्स भाजपा के हाथ से निकलेंगी।
ठीक है राजेश, मैं आपसे एक सवाल लेना चाहती हूँ, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल यहाँ पर यह हो जाता है।
तो एक वो
<clears throat> नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट राजेश, ये बताइए कि जरा जितना एक्टिव वहां पर बीजेपी लग रहा, बीजेपी पूरी संगठन नजर आ रहा है, कांग्रेस की सक्रियता क्या है वहां पर छिंदवाड़ा में फिलहाल?
देखिए, मैं आपको ये बता दूं कि जिस समय से हलचल शुरू हुई थी उस समय कांग्रेस थोड़ी शिथिल हो गई थी। उनके कार्यकर्ता इस बात को, इस अटकलों को लेकर भ्रमित हो गए थे कि कहीं ना कहीं कुछ चल रहा है, लेकिन जैसे ही अटकलों को विराम लगा, पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने साफ कर दिया कि वो कांग्रेस में ही रहेंगे। उसके बाद बैठकों का दौर तेज हुआ है, वापस से मैदान में कांग्रेस के कार्यकर्ता आ गए हैं। हाल ही में बैठक कांग्रेस भवन में हुई थी, साफ कर दिया गया कि जिस तरह से 2004 में प्रहलाद पटेल जी जिस समय सामने थे वैसी लड़ाई लड़ी गई, वापस से ये स्थिति आएगी और निश्चित तौर पे ये लड़ाई में मैदान में वो कार्यकर्ता दिखेंगे।
हाँ।
इसको लेकर के तमाम विकास खंडों में ये मैसेज दे दिया गया है, कार्यकर्ताओं को एक्टिव कर दिया गया है, कार्यकर्ता वापस से लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुट गए हैं। पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने यहाँ पर फोन करके सारे नेताओं को स्पष्ट कर दिया है कि तेजी से वो काम में लग जाए। 2004 में जो हालात थे वो हालात अभी ना रहे और कार्यकर्ता पूरी मुस्तैदी से बूथ स्तर पर काम करें, ये संदेश दे दिया गया है।
ठीक है, तो वो वो अब सक्रियता दिखने लगी है यहाँ पर भी।
और कार्यकर्ता।
अतुल तारे जी, जो आपने सुना होगा यहाँ पर कांग्रेस के प्रवक्ता को कि हिंदी हार्टलैंड से लोकसभा चुनाव का नतीजा हम नहीं तय मान सकते हैं और दक्षिण के भरोसे कहीं ना कहीं कांग्रेस है।
कांग्रेस दक्षिण के भरोसे है और मेरा अपना मानना है कि निश्चित रूप से अभी तक के चुनाव का विगत इतिहास दक्षिण भारतीय जनता पार्टी के लिए सुखद नहीं रहा है, लेकिन इस बार जो पल्स हैं निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी दक्षिण में न केवल कर्नाटक बल्कि कर्नाटक के अलावा अन्य राज्यों में भी उसको एक उल्लेखनीय समर्थन प्राप्त होगा। एक बात। दूसरा, कांग्रेस प्रवक्ता के प्रति पूरा सम्मान प्रकट करते हुए मैं अपनी फिर वही बात दोहरा रहा हूं कि यह समझना होगा कांग्रेस को वास्तव में कि वो इतनी पुरानी एक राजनीतिक विरासत को लिए हुए पार्टी है, वो समझे कि आखिर देश का राजनीतिक मिजाज क्या है, देश के मूलभूत मुद्दे क्या हैं, दे, देश का जनमानस किस प्रकार सोच रहा है।
हम्म।
राहुल गांधी जी पदयात्रा निकाल रहे हैं और उस पदयात्रा में राहुल जी जहां-जहां गए वहां पर भी क्या समर्थन मिला और वहीं वहां पर भी लोगों ने कांग्रेस के प्रति कितना समर्थन दिखाया, ये प्रवक्ता महोदय बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे। आज वो राहुल जी की यात्रा भी बार-बार खंडित होके आगे बढ़ रही है। निश्चित रूप से कांग्रेस नेतृत्व को अपना आत्ममूल्यांकन, आत्मविश्लेषण करने की आवश्यकता है।
जहां जहां से यात्रा गुजरी वहां वहां से साथी भी छिटके और सेल्फी लेने जो लोग आते हैं ना वो वोटर नहीं बन पाते हैं। सबसे बड़ी तो त्रासदी कांग्रेस के साथ यहाँ पर ये दिखती है। गुलरेज शेख जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं जल्दी से? जी
देखिए, दक्षिण भारत की भी यदि बात करें ना हम अपर्णा, तो दक्षिण भारत में भी कांग्रेस थोड़ा बहुत कर्नाटक और तेलंगाना के अलावा कहीं नहीं है। आप ये देखिए, तमिलनाडु जो सबसे बड़ा राज्य है, बल्क की सीटें आती है जहां से, वहां पिगी बैकिंग करते हैं ये डीएमके के ऊपर, और वहां भी इस बार बीजेपी अन्नामलाई के नेतृत्व में लगभग 10 से लेकर 15 के बीच में सीटें जीत रही है। तेलंगाना की बात करें तो तेलंगाना के सारे सर्वे कह रहे हैं कि हमारी सीटों का रेशो डबल होने वाला है। जो हमारे एक विधायक हुआ करता था वो 4 हो गए वहां पर, तो वहां पर भी हमने गेन किया है। जो दूसरी रीजनल पार्टी उसका लॉस हुआ है। वो कर्नाटक में भी जिस प्रकार का भ्रष्टाचार चल रहा है, जिस प्रकार के इन, इनकी अंतरकलह चल रही है, तो वहां भी इनके लिए हालात अच्छे नहीं है।
तो दक्षिण से उम्मीद आपको भी है, दक्षिण से उम्मीद कांग्रेस को भी है।
भ्रष्टाचार की तो
जी ठीक है, एक फाइनल कमेंट हाफिज आपसे।
भ्रष्टाचार की बात भ्रष्टाचार की बात तो आप कीजिए मत। यहाँ पर 100 कांग्रेस के नेताओं को आईटी का नोटिस भेजा गया है। नरेंद्र सिंह तोमर जी के बेटे को आज तक आईटी का कोई एक विजिटिंग कार्ड भी नहीं पहुंचा है। भ्रष्टाचार की बात बीजेपी ना करे तो अच्छा होगा।
आईटी के कई नेताओं को आते हैं,
ठीक है
ईमानदारी से काम करते तो जनता भी शायद
लेकिन वो पॉलिटिक्स पीठ से
ठीक है,
भरोसा करती है, हालांकि
उसका जवाब।
जो ईमानदारी से काम कर रहा है या करेगा जनता देख ही रही है।
जनता ये भरोसा नहीं करेगी।
बहुत शुक्रिया आपका Madhya Pradesh की महाडिबेट में शामिल होने के लिए। जनता सब कुछ देखती है, समझती है और जानती है, और इसीलिए वोट बूथ पर जब जाती है, पोलिंग बूथ पर, तो उस हिसाब से वोट देती है। और Madhya Pradesh की महाडिबेट में फिलहाल आज के लिए इतना ही, लेकिन खबरें लगातार जारी हैं, हम जुड़े रहिए।